नमस्कार जनसत्ता में आपका स्वागत है जोते शास्ट के अनुसार समय समय पर सूरे और चंद ग्रहन पढ़ते हैं जिनका प्रभाव मानव जीवन और प्रित्वी पर पढ़ता है आपको बता दें कि साल का पहला सूरे ग्रहन 20 अप्रेल को पढ़ेगा एक ग्रहन भारत के समय नुसार 7 बच कर 3 मिनट से शिडू होकर दोपहर 12 बच कर 28 मिनट तक रहेगा इस ग्रहन को दक्षिड पूर्व एशिया, ऑस्ट्रेलिया, हिंद महासागर और अंटार्टिका सहित कई देशों में भी देखा जा सकेगा वहीं भारत में इस ग्रहन का प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा इसी लिए सू तक भी माने नहीं होंगे लेकिन इसका प्रभाव सभी राशियों पर कुछ न कुछ जरूर देखने को मिलेगा लेकिन तीन राशियां ऐसी हैं जिनको इस समय धनलाब और उन्नती के योग बन रहे हैं आए जानते हैं ये राशियां कौन सी हैं आप लोगों के लिए सूरिग रहन लाप्रत साबित हो सकता है इस समय आपको नई जॉब का प्रस्ताव आ सकता है साथी नौकरी पेशा लोगों का इंक्रिमेंट और प्रमोशन हो सकता है वही बॉस आपसे खुश हो सकते हैं साथी ये गोचर आपके लिए आर्थिक माम लोग में काफी महत्वपूर रहने वाला है इस दौरान आपके आर्थिक इस्थित बहुत मजबूत होगी वही जीवन साथी के साथ सम्मंद अच्छे रहेंगे साथी समय आपको सभी भौतिक सुखों की प्राप्ती हो सकती है सूरिक रहन मिथुन राशी के जातकों को शुप फलदाई सिध हो सकता है इस समय आपको कोट कचैरी के मामलों में सफलता मिल सकती है साथी जो लोग राजनीत से जुड़े हुए हैं, उनको किसी पत की प्राप्ती हो सकती है वहीं आप सामाजिक रूप से और सकरिये होंगे इस समय आपको कुछ नए लोगों से मिलने का मौका मिलेगा साथी इस समय आपको उधार दिया हुआ धन भी वापस मिल सकता है साथी इस दौरान नौकरी पेशा जातकों को ज्यादा धिकार दिये जा सकते हैं जो व्यापारी लोग हैं उनको नए ओरडर आने से अच्छा धनलाब हो सकता है वहीं समय आपको भागी का साथ मिल सकता है साथी संतान पक्ष से कोई शुप समाचार मिल सकता है जिससे आपका मन प्रसन रहेगा वहीं वैवाहिक जीवन सुक मैं बिताएंगे साथी आप लोगों को शनी की साड़े साथी से भी मुक्ती मिल गई है इसलिए आपको कामों में सफलता मिलेगी आपके राशी पर ग्रहन के प्रभाव से जुड़ी सवाल हमें कमेंट सेक्षन पर पूछिए और जोदिश की खबरों के लिए बने रहे जन सता के साथ धन्यवाद